Anybody can learn.
किडनी हमारे शरीर का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग माना जाता है। किडनी हमारे शरीर से जहरीले पदार्थों को साफ करने में बहुत ही मदद करता है। फिर भी लोग अनजाने में या जानबूझकर ये गलती कर बैठे हैं, जिससे किडनी को काफी नुकसान होता है। चलिए जानते हैं उन आदतों को जिससे किडनी को काफी नुकसान होता है। वन सिगरेट और तंबाकू और अल्कोहल। आजकल लोगों को नशे की लत लगी हुई है। सिगरेट या तंबाकू लोग शौक से पीते हैं, मगर वो ये नहीं जानते हैं कि तंबाकू या सिगरेट पीने से हमारे शरीर में टॉक्सिस जमा होने लगता है, जिससे हमारा किडनी के डैमेज होने की समस्या उत्पन्न होने लगती है। इससे हमारा ब्लड प्रेशर ज्यादा हो जाता है और किडनी पे इसका गहरा असर पड़ता है। टू पानी कम पीना। पानी कम पीने से किडनी को बहुत नुकसान पहुंचता है, क्योंकि कम पानी पीने से पेशाब के मार्ग में संक्रमण होने का खतरा होता है। इसके अलावा पानी कम पीने से किडनी में पथरी होने का खतरा भी होता है। इसलिए आपको दिन में कम से कम एट से टेन गिलास पानी पीना चाहिए। इससे आपका किडनी सुरक्षित रहेगा और आप फिट भी रहेंगे। थ्री पेशाब को रोक करके रखना। पेशाब को रोकना भी एक तरह का नुकसानदेह है, क्योंकि पेशाब में एसिड होता है जो कि हमारे किडनी के लिए नुकसानदेह होता है। कई बार लोग किसी कारण बस या आलस की वजह से भी पेशाब को रोके रहते हैं। इससे आपके किडनी को नुकसान पहुंचता है। फोर ज्यादा नमक खाना। कई लोगों को नमक ज्यादा खाना की आदत होती है और नमक में सोडियम नामक तत्व पाया जाता है। ज्यादा सोडियम हमारे शरीर के लिए नुकसानदेह होता है, इसलिए नमक का ज्यादा उपयोग न करें, जरूरत के हिसाब से ही उपयोग करें। ज्यादा नमक आपके शरीर और किडनी दोनों के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। फाइव पेनकिलर। आजकल लोग किसी दर्द को ज्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं कर पाते और बिना किसी डॉक्टर या फिजिशियन की सलाह लिए ही पेन किलर जैसी दवा लेकर खा लेते हैं। ये पेन किलर भी आपके किडनी के लिए नुकसानदेह होता है, इसलिए कोई भी दवा लेने के पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। यह आपके स्वास्थ्य के और किडनी के लिए फायदेमंद होगा।